Welcome to my channel FutureEngineer Tech. आज हम उन फैक्टर्स को समझेंगे जो फ्लड hydrograph के शेप को अफेक्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने देखा hydrograph का शेप कुछ ऐसा हुआ करता था। ये एक स्ट्रीम फ्लो hydrograph या फिर इसे हम फ्लड या storm hydrograph भी बोलते हैं। Hydrograph वैसे तो कई टाइप के होते हैं, पर अभी हम फ्लड hydrograph को ही समझेंगे। फ्लड hydrograph क्या होता है? फ्लड hydrograph या सिंपली hydrograph एक कैचमेंट एरिया में storm की वजह से जो स्ट्रीम फ्लो होता है उसे रिप्रेजेंट करता है। तो फ्लड hydrograph और simply hydrograph represents stream flow due to storm over a catchment area. हमने देखा था जब बारिश होती थी तो रन ऑफ होता था और ग्राफ ऊपर की ओर बढ़ता था, जिसे हम राइजिंग लिम्ब बोलते थे। फिर एक टाइम पे मैक्सिमम रन ऑफ होता था and this part was called peak segment. और जब बारिश बंद हो जाती थी तो रन ऑफ कम होने लगता था और इसलिए hydrograph भी नीचे जाने लगता था। इस पार्ट को हम फॉलिंग लिम्ब या रिसेशन लिम्ब बोलते थे। बट hydrograph का शेप हमेशा एक जैसा तो होगा नहीं, कई फैक्टर्स होंगे जिनके पे इसका शेप डिपेंड करेगा। फॉर एग्जांपल, अगर बारिश तेज़ होगी तो रन ऑफ भी जल्दी होगा और हमें पीक फ्लो भी जल्दी मिल जाएगा धीमे बारिश के मुकाबले। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से फैक्टर हैं जिनका इफेक्ट hydrograph के शेप पे पड़ेगा। फैक्टर्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला हमारा Climatic Factors और दूसरा है Physiographic factors. Climatic factors which affect hydrograph are storm characteristics, जैसे कि rainfall intensity, forms of precipitation, duration of rainfall, कितने देर के लिए बारिश हुई, distribution of rainfall, कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ rainfall, and direction of storm movement, उसकी डायरेक्शन क्या हुई, इस रेनफॉल की जो डायरेक्शन थी वो किस डायरेक्शन में थी, विंड किस तरफ चल रही थी। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो storm characteristics के अंदर आते हैं, Climatic Factors के अंदर। And other climatic factors are initial losses and evapotranspiration. तो ये सारे हमारे Climatic Factors थे। अब Physiographic factors क्या है? Physiographic का मतलब क्या होता है पहले वो जान लेते हैं। Physiographic का मतलब है फिजिकल पैटर्न्स या और processes of earth. Physical patterns मतलब जैसे कि लैंड का शेप क्या है, साइज कैसा है, स्लोप कैसा है और रॉक टाइप कैसे है वहाँ पे। ये सारे जो हैं ये फिजिकल पैटर्न्स होते हैं अर्थ के। और प्रोसेसेस ऑफ अर्थ जैसे कि infiltration, इंटरसेप्शन, इवेपोट्रांसपिरेशन, ये सारे जो हैं प्रोसेसेस ऑफ अर्थ हैं। ये सारी चीज़ें जो अफेक्ट करती हैं hydrograph को, उन्हें हम Physiographic Factors कहते हैं। तो physiographic factors which affect the shape of hydrograph are characteristics of watershed और basin, जैसे कि basin का शेप कैसा है, साइज़ कैसा है, स्ट्रीम का स्लोप कैसा है, स्टीप है या जेंटल है, nature of valley and drainage density, मतलब स्ट्रीम्स जो पानी को आउटलेट में डिस्चार्ज कर रहे हैं उनकी डेंसिटी कितनी है, मतलब उनके बीच के में स्पेस कितना है, कितनी दूरी में वो फैले हुए हैं। और दूसरा जो हमारा Physiographic factor है वो है infiltration characteristics. Infiltration characteristics के अंदर जो आते हैं, पहला है हमारा लैंड यूज़ और कवर, मतलब उस लैंड पे वेजिटेशन कितनी है, वेजिटेशन कम है, ज़्यादा है या बिल्कुल भी नहीं है। और सॉइल टाइप, डिफरेंट सॉइल के डिफरेंट इन्फिल्ट्रेशन कैपेसिटी होगी। और geographic conditions and lake, swamps and other storage etcetera, ये सारे जो है इन्फिल्ट्रेशन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि hydrograph को, hydrograph के शेप को अफेक्ट करेंगे। और हमारा जो तीसरा है वो है चैनल कैरेक्टरिस्टिक Physiographic factor के अंडर। और चैनल कैरेक्टरिस्टिक जैसे कि cross-section, चैनल का cross-section कैसा है, cross-section बड़ा है कम है, रफनेस, रफ है चैनल या स्मूथ है, एंड स्टोरेज कैपेसिटी, उसकी स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है, ज़्यादा है या कम है। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो hydrograph के शेप को अफेक्ट करेंगे। एक एक करके हम सारे फैक्टर्स को देखते हैं। तो पहला जो है हमारा Climatic factor. Climatic factor के अंदर storm characteristic में जो आते हैं हम उनको पहले देखेंगे। तो storm characteristic में हमारा पहला है Rainfall intensity.
Rainfall intensity का मतलब दिए गए टाइम में कितना अमाउंट ऑफ रेन एक एरिया पे गिर रहा है। That is the amount of rainfall और depth of rainfall falling per unit time over an area for a given duration. इसका यूनिट एम एम पर आवर में होता है। इसका मतलब Rainfall intensity टाइम के साथ बारिश की गहराई को मेजर करता है। ये दो कैचमेंट एरिया है जिनका शेप एंड साइज सेम है। एक जगह पे बारिश तेज़ हो रही है और दूसरी जगह धीमे हो रही है, तो एक फिक्स टाइम में कहाँ ज़्यादा बारिश होगी, बारिश की गहराई कहाँ ज़्यादा होगी। जहाँ बारिश तेज़ हो रही है इसका मतलब रेनफॉल की intensity पहले वाले कैचमेंट में ज़्यादा है। So in case of first catchment rainfall intensity is high and in second catchment rainfall intensity is low. ये दो सिमिलर कैचमेंट्स हैं, एक कैचमेंट में रेनफॉल की intensity हाई है और एक में लो है। मान लीजिए एक फिक्स टाइम के लिए दोनों कैचमेंट में बारिश हुई, तो हाई intensity वाले कैचमेंट में फिक्स टाइम में जो बारिश होगी उसका अमाउंट लो intensity वाले कैचमेंट से ज़्यादा होगा।
बारिश का अमाउंट ज़्यादा होगा तो रन ऑफ की मात्रा भी ज़्यादा होगी। It means in case of high intensity rainfall more volume of run off will occur, while in case of low intensity less volume of run off will occur. जब रन ऑफ की मात्रा ज़्यादा होगी तो सरफेस और स्ट्रीम्स पे तो रन ऑफ का रेट भी ज़्यादा होगा। आप खुद से सोचिए, अगर कोई पाइप है और उसमें ज़्यादा पानी एक साथ बह रहा है तो वो तेज़ी से बहेगा और जल्दी ख़त्म हो जाएगा। वहीं अगर पाइप में कम पानी रहा तो वो धीरे धीरे फ्लो फ्लो होगा। तो हाई intensity के केस में रन ऑफ का रेट ज़्यादा होगा, means in case of high intensity run off rate will be more, while in case of low intensity run off rate will be low. जब रन ऑफ का रेट ज़्यादा होगा तो सरफेस से रन ऑफ कम टाइम में स्ट्रीम्स में पहुंचेगा और कम टाइम में आउटलेट पे डिस्चार्ज होगा, मतलब सरफेस रन ऑफ का duration भी कम हो जाएगा। वहीं लो intensity के केस में सरफेस से रन ऑफ ज़्यादा टाइम में स्ट्रीम्स तक पहुंचेगा क्योंकि रन ऑफ का रेट कम है और इसलिए आउटलेट पे लेट डिस्चार्ज होगा। So in case of high intensity surface run off duration will be less, while in case of low intensity surface run off duration will be more. इसीलिए हाई intensity के केस में पीक फ्लो कम टाइम में मिल जाएगा। अगर पीक फ्लो जल्दी मिलेगा तो पीक फ्लो का अमाउंट भी ज़्यादा होगा क्योंकि एक साथ ज़्यादा रन ऑफ हो रहा है। So in case of high intensity rainfall peak flow occur quickly and peak will be high, while in case of low intensity peak flow occur after long time and peak will be low. दोनों के केस में hydrograph देखें तो हाई intensity के केस में आउटलेट पे डिस्चार्ज तेज़ी से बढ़ रहा है क्योंकि रन ऑफ डिफरेंट एरियाज से जल्दी आउटलेट तक पहुंच रहा है, इसलिए राइजिंग लिम्ब इस केस में तेज़ी से ऊपर जाएगा और जब दूर के एरिया से भी रन ऑफ एक साथ डिस्चार्ज होने लगेगा तो पीक फ्लो मिलेगा। पीक फ्लो इस केस में जल्दी मिलेगा क्योंकि रन ऑफ का रेट ज़्यादा है और पीक फ्लो का जो अमाउंट होगा वो भी इस केस में ज़्यादा होगा। वहीं लो intensity वाले कैचमेंट में आउटलेट पे डिस्चार्ज धीमे होगा, इसलिए राइजिंग लिम्ब इस केस में धीमे धीमे बढ़ेगा और पीक फ्लो लेट में मिलेगा क्योंकि रन ऑफ डिफरेंट एरिया से ज़्यादा टाइम में कैचमेंट तक पहुंचेगा, आउटलेट तक पहुंचेगा और पीक डिस्चार्ज इस केस में लो होगा क्योंकि रन ऑफ का वॉल्यूम और रेट यानी पर सेकेंड जितना वॉल्यूम ऑफ रन ऑफ हो रहा है दोनों कम है। Hydrograph का बेस लो intensity के केस में ब्रॉड होगा क्योंकि run off surface run off ज़्यादा duration के लिए होगा। वहीं हाई intensity के केस में hydrograph का बेस नैरो होगा क्योंकि सरफेस रन ऑफ कम duration के लिए हो रहा है। तो कंक्लूजन क्या निकला कि rainfall intensity, volume of run off, peak flow कब ऑकर होगा और सरफेस फ्लो कितनी देर के लिए होगा, इन फैक्टर्स को अफेक्ट करता है। और अगर रेनफॉल की intensity ज़्यादा होगी तो रन ऑफ का वॉल्यूम ज़्यादा होगा, सरफेस रन ऑफ का duration कम होगा और पीक फ्लो जल्दी ऑकर होगा। वहीं अगर रेनफॉल की intensity कम होगी तो रन ऑफ का वॉल्यूम कम होगा, सरफेस रन ऑफ का duration ज़्यादा होगा और पीक फ्लो लेट में मिलेगा।
दूसरा Storm कैरेक्टरिस्टिक है rainfall duration. Shape of hydrograph rainfall के duration पे कैसे डिपेंड करता है, देखते हैं। दो कैचमेंट एरिया है, दोनों पे सेम intensity से बारिश हो रही है। एक कैचमेंट पे बारिश लॉन्ग duration के लिए हुई और दूसरे पे शॉर्ट duration के लिए हुई, तो hydrograph कैसे अफेक्ट होगा दोनों केस में, let's see. जब बारिश लॉन्ग duration के लिए होगी तो अमाउंट ऑफ रेनफॉल भी ज़्यादा होगा और रेनफॉल की मात्रा जब ज़्यादा होगी तो रन ऑफ की मात्रा भी ज़्यादा होगी, means high volume of run off will occur. और बारिश अगर देर तक होगी तो सरफेस रन ऑफ भी ज़्यादा टाइम के लिए होगा, means more duration of surface run off will occur. जब सरफेस रन ऑफ ज़्यादा टाइम के लिए होगा तो वो एरियाज जो आउटलेट से दूर है वहाँ से भी रन ऑफ आउटलेट तक पहुँचेगा। और स्मॉल एक कैचमेंट के केस में पॉसिबल है कि कैचमेंट का सारा पानी रन ऑफ हो जाए, बह जाए एंड में। जितने दूर के एरिया से रन ऑफ आउटलेट तक पहुंचेगा उतना ही ज़्यादा पीक फ्लो होगा और उतनी ही देर बाद होगा। आपको प्रैक्टिकली समझना होगा। ये जो कैचमेंट एरिया और बारिश देख रहे हैं ये तो बस एक एग्जांपल के लिए लिया है मैंने। आप प्रैक्टिकली देखेंगे तो कैचमेंट एरिया कई किलोमीटर में फैले होते हैं। कैचमेंट में जब बारिश होगी तो जो एरियाज दूर हैं आउटलेट से, वहाँ से पानी को फ्लो होने में काफ़ी टाइम लग जाएगा और ये भी पॉसिबल है कि बारिश बंद होने से पहले वो आउटलेट तक पहुँच भी ना पाए। बारिश बंद होने से पहले ही हमें पीक डिस्चार्ज मिलता है, उसके बाद जो वाटर स्टोर होता है धीरे धीरे डिप्लीट होता है। तो जितने ज़्यादा दूर के एरिया से रन ऑफ आउटलेट तक पहुंचेगा उतना ही ज़्यादा डिस्चार्ज होगा। और अगर बारिश कम duration के लिए होगी तो रन ऑफ तो पास के एरिया से ही आउटलेट में पहुंच पाएगा, और अगर वही बारिश देर तक होगी तो दूर के एरिया से भी रन ऑफ आउटलेट में होगा। इसलिए लॉन्ग duration रेनफॉल के केस में डिस्चार्ज ज़्यादा टाइम के बाद आता है और पीक डिस्चार्ज का अमाउंट भी ज़्यादा होता है। वही शॉर्ट duration के केस में लो, लो अमाउंट ऑफ रेनफॉल होगा और सरफेस रन ऑफ भी कम टाइम के लिए होगा, इसलिए पीक फ्लो कम और जल्दी मिलेगा। Peak flow will occur quickly with low peak. देखते हैं दोनों के ग्राफ कैसा होगा। लॉन्ग duration के केस में बारिश देर तक होगी तो रन ऑफ भी लॉन्ग टाइम के लिए होगा, इसलिए राइजिंग लिम्ब देर तक इंक्रीज होगा और पीक फ्लो लंबे समय के बाद मिलेगा और ज़्यादा मिलेगा क्योंकि रेनफॉल का अमाउंट भी ज़्यादा है इस केस में। वहीं शॉर्ट duration के केस में राइजिंग लिम्ब कम टाइम के लिए बढ़ेगा और पीक फ्लो जल्दी और कम मिलेगा। लॉन्ग duration के केस में बेस जो है hydrograph का ब्रॉड होगा क्योंकि सरफेस रन ऑफ ज़्यादा टाइम के लिए हुआ है, और शॉर्ट duration के केस में hydrograph का बेस नैरो होगा। तो अगर सम अप करें तो जितना ज़्यादा टाइम उतना ही ज़्यादा रन ऑफ का वॉल्यूम होगा, और जितना ज़्यादा टाइम होगा उतना ही उतनी ही देर बाद पीक फ्लो मिलेगा और hydrograph का शेप फ्लैट और चौड़ा होगा।
नेक्स्ट जो storm characteristic है distribution of rainfall. Distribution of rainfall मतलब रेनफॉल कैचमेंट के अलग अलग एरियाज में कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, कहीं बारिश कम होगी कहीं ज़्यादा होगी, इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा hydrograph के शेप पे। Let's see, दो कंडीशन है। पहला, आउटलेट के नज़दीक तेज बारिश हो रही है, हैवी रेन नियर आउटलेट, और दूसरा आउटलेट से दूर अपर एरियाज में तेज बारिश हो रही है, heavy rain in upper areas. बाकी सारे कंडीशंस दोनों कैचमेंट्स में सेम है, मींस रेनफॉल की intensity duration same है और कैचमेंट का शेप साइज सभी फिजिकल कंडीशंस सेम है। तो अगर आउटलेट के नज़दीक तेज बारिश होगी तो रन ऑफ को आउटलेट तक पहुंचने में कम टाइम लगेगा और पीक फ्लो जल्दी मिल जाएगा। Means run off will take less time to reach outlet and peak flow, peak flow will occur quickly. वहीं अगर अपर एरियाज में बारिश होगी तो रन ऑफ को ज़्यादा टाइम लगेगा आउटलेट तक पहुंचने में और पीक फ्लो कुछ टाइम बाद मिलेगा। Means run off will take more time to reach outlet and peak flow will occur after few hours. Outlet के नज़दीक तेज बारिश के केस में पीक डिस्चार्ज भी ज़्यादा होगा अपर एरियाज में हैवी रेन के कंपेरिजन में, क्योंकि आउटलेट से दूर एरियाज से जब रन ऑफ आएगा तो infiltration, इंटरसेप्शन और इवापोरेशन जैसे लॉसेस ज़्यादा होंगे। रन ऑफ सॉइल को सेचुरेट करता आएगा और रन ऑफ को ज़्यादा लेंथ ट्रेवल करना होगा, जिसकी वजह से उसकी intensity कम हो जाएगी। मीन्स पर सेकेंड जो वॉल्यूम ऑफ रन ऑफ फ्लो होगा वो कम हो जाएगा। So volume of run off outlet के नज़दीक वाले केस में ज़्यादा होगा, इसलिए पीक डिस्चार्ज ज़्यादा मिलेगा इस केस में अपर एरियाज में हैवी रेन के कंपेरिजन में। अगर दोनों के hydrograph को देखें तो नियर आउटलेट केस में रन ऑफ जल्दी आउटलेट तक पहुंच जा रहा है, इसलिए राइजिंग लिम्ब तेज़ी से इंक्रीज होगा और पीक डिस्चार्ज जल्दी मिल जाएगा और पीक डिस्चार्ज का अमाउंट भी इस केस में ज़्यादा होगा और सरफेस रन ऑफ का टाइम कम है, इसलिए hydrograph का बेस इस केस में नैरो होगा। वहीं अपर एरियाज के केस में रन ऑफ को आउटलेट तक पहुंचने में टाइम ज़्यादा लग रहा है, इसलिए राइजिंग लिम्ब स्लोली इंक्रीज होगा और पीक फ्लो लेट मिलेगा। इस केस में पीक फ्लो का अमाउंट भी कम होगा और hydrograph का बेस इस केस में ब्रॉड होगा क्योंकि ज़्यादा टाइम के लिए रन ऑफ हो रहा है। नेक्स्ट जो हमारा storm characteristic है वो है direction of storm movement. Storm के डायरेक्शन का क्या इफेक्ट पड़ेगा hydrograph पे देखते हैं। तो दो कैचमेंट है, एक में रेन वाटर आउटलेट के डायरेक्शन में मूव कर रहा है, मींस डाउन स्ट्रीम फ्लो हो रहा है। मान लीजिए विंड का डायरेक्शन आउटलेट के डायरेक्शन में रहा तो रेन वाटर उसी डायरेक्शन में फ्लो करने की कोशिश करेगा। दूसरे कैचमेंट में रेन वाटर का डायरेक्शन आउटलेट के अपोजिट है, मींस अप स्ट्रीम फ्लो हो रहा है। रेनफॉल की intensity, duration और बाकी सारे कंडीशंस अगर सेम है तो डाउन स्ट्रीम के केस में रन ऑफ का रेट इंक्रीज होगा क्योंकि रेन वाटर आउटलेट के डायरेक्शन में ही मूव करने की कोशिश कर रहा है और इस वजह से बेसिन के आउटलेट पे फ्लो जल्दी से कंसंट्रेट हो जाएगा। Means run off different area से आउटलेट तक जल्दी पहुँच जाएगा और इसलिए पीक फ्लो जल्दी ऑकर हो जाएगा। वहीं अप स्ट्रीम के केस में अगर देखें तो रेन वाटर अपोजिट डायरेक्शन में ट्राई कर रहा है मूव करने की, तो इस केस में run, rain water run off को रेजिस्ट करेगा, मतलब आउटलेट के डायरेक्शन में फ्लो होने से रोकेगा, जिसकी वजह से आउटलेट पे स्लो कंसंट्रेशन होगा फ्लो का। मीन्स ज़्यादा टाइम में रन ऑफ डिफरेंट एरिया से आउटलेट तक पहुंचेगा और पीक फ्लो हमें लेट मिलेगा। पीक फ्लो लेट होगा तो लॉसेस जैसे कि इन्फिल्ट्रेशन, इंटरसेप्शन एटसेट्रा का टाइम बढ़ेगा और पर सेकेंड जितना वॉल्यूम ऑफ रन ऑफ होगा वो भी कम होगा, जिसकी वजह से पीक डिस्चार्ज लो मिलेगा in comparison to down stream. Graph compare करते हैं, डाउन स्ट्रीम के केस में राइजिंग लिम्ब तेजी से बढ़ेगा क्योंकि कम टाइम के लिए सरफेस फ्लो हो रहा है और पीक भी जल्दी मिलेगा और इस केस में हमें शार्प पीक मिलेगा। स्लो सरफेस फ्लो का ड्यूरेशन कम, कम टाइम के लिए हो रहा है तो hydrograph का बेस भी इस केस में नैरो होगा। वहीं अप स्ट्रीम की बात करें तो राइजिंग लिम्ब धीरे धीरे इंक्रीज होगा क्योंकि स्लो कंसंट्रेशन होगा आउटलेट पे और पीक डिस्चार्ज हमें लेट में मिलेगा और पीक इस केस में लो होगा और hydrograph का बेस ब्रॉड होगा क्योंकि same amount of surface flow ज़्यादा duration के लिए हो रहा है। So in case of down stream we will get quick and high peak with narrow base, and in case of upstream we will get, uh, slow and low peak with broad base.
अब Physiographic factors को देखते हैं। First one is characteristics of watershed और basin. पहला watershed characteristic है शेप ऑफ basin. दो कैचमेंट्स हैं, एक फैन शेप्ड का और दूसरा फर्न शेप्ड का। रेनफॉल की intensity और duration, कैचमेंट का एरिया और बाकी सारे factors दोनों केसेस में सेम है। तो दोनों केसेस में हमारा hydrograph कैसा होगा, लेट्स सी। तो फैन शेप्ड कैसा होता है? फैन शेप्ड कैचमेंट की ट्रिब्यूटरीज अप्रॉक्सीमेटली सेम साइज की होती हैं, मींस ट्रिब्यूटरीज मेन स्ट्रीम से ऑलमोस्ट सेम डिस्टेंस तक फैली होती है, जिसकी वजह से कैचमेंट का शेप नियरली सर्कुलर होता है। Means tributaries nearly circular area से मेन स्ट्रीम में वाटर ड्रेन करती हैं, निकालती हैं। जब एरिया सर्कुलर होगा तो रन ऑफ कैचमेंट के डिफरेंट एरिया से ऑलमोस्ट सेम टाइम में मेन स्ट्रीम में पहुंचेगा।
मींस ट्रिब्यूटरीज लगभग एक ही समय में रन ऑफ को मेन स्ट्रीम में छोड़ेगी। जब ऐसा होगा तो रन ऑफ का रेट मींस पर सेकेंड जितना वॉल्यूम ऑफ वाटर आउटलेट पे डिस्चार्ज होगा वो ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से रन ऑफ जल्दी होगा और कैचमेंट के डिफरेंट एरिया से जो एरियाज दूर हैं वहाँ से भी रन ऑफ कम टाइम में आउटलेट तक पहुँचेगा। इसीलिए पीक फ्लो भी जल्दी ऑकर हो जाएगा और पीक फ्लो जल्दी ऑकर होगा तो पीक डिस्चार्ज भी ज़्यादा होगा, क्योंकि रेनफॉल की intensity, duration और कैचमेंट का एरिया दोनों कैचमेंट्स में सेम है। फर्न शेप्ड basin कैसा होता है? फर्न शेप्ड कैचमेंट की ट्रिब्यूटरीज की साइज अलग-अलग होती है, मींस मेन स्ट्रीम से ट्रिब्यूटरीज अलग-अलग डिस्टेंस तक फैली होती हैं और कैचमेंट का शेप ओवल या इलोंगेटेड शेप का होता है। जब कैचमेंट इलोंगेटेड शेप का होगा तो आउटलेट के नज़दीक जो एरियाज है वहाँ से तो रन ऑफ जल्दी आउटलेट में पहुँच जाएगा, पर जो दूर के एरियाज हैं वहाँ से रन ऑफ को आउटलेट तक पहुँचने में ज़्यादा टाइम लग जाएगा। मतलब ट्रिब्यूटरीज से रन ऑफ रेगुलर इंटरवल्स में मेन स्ट्रीम और वहाँ से आउटलेट तक पहुँचेगा, जिसकी वजह से रन ऑफ का रेट आउटलेट पे कम होगा, मींस पर सेकेंड आउटलेट पे लेस वॉल्यूम ऑफ रन ऑफ होगा, जिसकी वजह से रन ऑफ स्लो होगा और कैचमेंट के डिफरेंट एरियाज जो दूर एरियाज हैं वहाँ से रन ऑफ ज़्यादा टाइम में आउटलेट तक पहुँचेगा, इसलिए पीक फ्लो कम होगा और ज़्यादा टाइम के बाद मिलेगा। Means in this case peak will be delayed and peak will be low. Hydrograph का शेप दोनों कैचमेंट्स में देखें तो रन ऑफ का रेट फैन शेप्ड कैचमेंट में ज़्यादा है, सो राइजिंग लिम्ब तेज़ी से इंक्रीज होगा और पीक डिस्चार्ज जल्दी और ज़्यादा होगा। और hydrograph का बेस नैरो होगा क्योंकि सरफेस रन ऑफ कम टाइम के लिए हो रहा है। वहीं फर्न शेप्ड में रन ऑफ का रेट कम है, सो राइजिंग लिम्ब धीरे धीरे इंक्रीज होगा और पीक डिस्चार्ज
लेट और कम होगा।
इसके साथ साथ जो hydrograph का बेस होगा वो ब्रॉड होगा क्योंकि सरफेस रन ऑफ का duration इस केस में ज़्यादा है।
दूसरा watershed characteristic है साइज ऑफ basin.
अगर दो कैचमेंट है, एक लार्ज साइज का और एक स्मॉल साइज का, एक फिक्स intensity से और फिक्स duration के लिए अगर दोनों कैचमेंट पे बारिश होगी तो hydrograph पे क्या इफेक्ट होगा, let's see. तो basin एरिया जितना ज़्यादा होगा रेनफॉल की intensity उतनी ही कम होगी। सपोज दो बॉक्सेस है, एक लार्ज साइज का और एक स्मॉल साइज का, और उनपे उनमें रेनफॉल हुआ तो स्मॉल बॉक्स में पानी ज़्यादा इकट्ठा होगा, रेनफॉल का डेप्थ ज़्यादा होगा स्मॉल बॉक्स में। सिमिलरली बेसिन के केस में भी ऐसा ही है, मीन्स रेनफॉल का डेप्थ लार्ज बेसिन में कम और स्मॉल बेसिन में ज़्यादा होगा। So in case of large basin less intense rainfall will occur और intensity कम रहेगी तो रन ऑफ का रेट मीन्स पर सेकेंड जितना वॉल्यूम ऑफ रन ऑफ होगा वो भी कम रहेगा। तो रन ऑफ को डिफरेंट एरिया से स्ट्रीम में और आउटलेट तक पहुँचने में ज़्यादा टाइम लगेगा, means time of concentration will be more, इसलिए पीक फ्लो लेट ऑकर होगा और एक कांस्टेंट मिनिमम फ्लो मिलेगा क्योंकि intensity कम है और इसीलिए पीक डिस्चार्ज भी कम होगा। स्मॉल बेसिन में रेनफॉल की intensity ज़्यादा होगी, means more intense rain will occur, जिस वजह से रन ऑफ का रेट ज़्यादा होगा, means run off different area से स्ट्रीम में और आउटलेट तक जल्दी पहुंचेगा। Means in small basins time of concentration will be less और पीक फ्लो जल्दी ऑकर हो जाएगा। पीक फ्लो स्मॉल बेसिन्स के केस में ज़्यादा होगा। दोनों को दोनों के ग्राफ को देखें तो स्मॉल कैचमेंट में रन ऑफ रेट ज़्यादा है, इसलिए राइजिंग लिम्ब तेज़ी से बढ़ेगा और पीक फ्लो जल्दी मिलेगा। पीक फ्लो ज़्यादा होगा क्योंकि रेनफॉल की intensity स्मॉल basin में हाई है और बेस नैरो होगा क्योंकि सरफेस फ्लो कम कम duration के लिए होगा। वहीं लार्ज कैचमेंट के रन ऑफ रेट कम है, इसलिए राइजिंग लिम्ब धीमे धीमे बढ़ेगा और पीक फ्लो देर से मिलेगा और कम मिलेगा क्योंकि रेनफॉल की intensity कम हो जाएगी लार्ज कैचमेंट में और hydrograph का बेस भी इस केस में ब्रॉड होगा। नेक्स्ट जो watershed characteristic है वह है stream slope. Stream के स्लोप का hydrograph पे क्या इफेक्ट पड़ेगा देखते हैं। अगर स्लोप ज़्यादा होगा तो स्ट्रीम में फ्लो की वेलोसिटी ज़्यादा होगी, means there will be high velocity of flow in case of large slope. और फ्लो की वेलोसिटी जब ज़्यादा होगी तो रन ऑफ स्ट्रीम से आउटलेट तक जल्दी पहुंचेगा, means there will be quicker concentration of run off at outlet और पीक फ्लो जल्दी मिल जाएगा। और इस केस में पीक फ्लो ज़्यादा मिलेगा क्योंकि रन ऑफ का रेट ज़्यादा है और एब्जॉर्ब एब्जॉर्प्शन और इवापोरेशन जैसे लॉसेस का भी टाइम कम हो जाएगा, means large peak discharge will occur. Stream के स्लोप का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट बारिश बंद होने के बाद देखने को मिलेगा। वाटर जो स्टोर होगा स्ट्रीम्स में, बारिश बंद होने के बाद अगर स्ट्रीम का स्लोप ज़्यादा होगा तो वो जल्दी रन ऑफ होगा, means quicker depletion of storage will occur, जिसकी वजह से फॉलिंग लिम्ब का स्लोप स्टीप होगा, मीन्स फॉलिंग लिम्ब जल्दी नीचे आएगा।
स्मॉल stream slope के केस में फ्लो की वेलोसिटी कम होगी, means in small stream slope there will be low velocity of flow, जिससे रन ऑफ स्ट्रीम से आउटलेट तक जल्दी नहीं पहुँच पाएगा। Means there will be slow concentration of run off at outlet और एब्जॉर्प्शन और इवापोरेशन जैसे लॉसेस का टाइम भी इंक्रीज हो जाएगा और इस वजह से डिस्चार्ज थोड़ा लेट और कम मिलेगा। और इस केस में बारिश बंद होने के बाद स्टोर्ड वाटर धीमे धीमे डिप्लीट होगा क्योंकि स्लोप कम है स्ट्रीम्स का, means there will be slower depletion of storage, जिसकी वजह से रिसेशन लिम्ब का स्लोप लार्ज स्ट्रीम के फॉलिंग लिम्ब के स्लोप से कम होगा। आप ग्राफ देखते हैं, लार्ज stream slope के केस में फ्लो की वेलोसिटी ज़्यादा है, सो राइजिंग लिम्ब तेज़ी से बढ़ेगा और पीक डिस्चार्ज जल्दी और ज़्यादा मिलेगा और फॉलिंग लिम्ब भी तेज़ी से नीचे आएगा। वहीं स्मॉल स्लोप के केस में राइजिंग लिम्ब धीरे धीरे बढ़ेगा और पीक लेट और कम मिलेगा और फॉलिंग लिम्ब स्लोली डिक्रीज होगा। नेक्स्ट है drainage density. Drainage density मतलब स्ट्रीम्स जो पानी को आउटलेट में डिस्चार्ज कर रहे हैं उनकी डेंसिटी कितनी है, उनके बीच में कितना स्पेस है और कितनी दूरी में वो फैले हुए हैं। Means total length of well defined channels that drain the catchment. High drainage density के केस में रन ऑफ आउटलेट तक जल्दी पहुंचेगा क्योंकि रन ऑफ को बाहर निकालने के रास्ते ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से सरफेस फ्लो कम ड्यूरेशन के लिए होगा। Means there will be fast removal of run off. Run off का रिमूवल फास्ट होगा तो लॉसेस का टाइम भी कम होगा और इसलिए पीक फ्लो इस केस में जल्दी ऑकर, ऑकर होगा। Means peak flow will occur quickly and high peak मिलेगा क्योंकि लॉसेस कम है और रन ऑफ का रेट ज़्यादा है, सो इसलिए हमारा जो पीक होगा वो हाई होगा। बारिश बंद होने के बाद पानी जो इकट्ठा है स्ट्रीम्स में और सरफेस पे वो भी जल्दी रन ऑफ हो जाएगा। Means there will be quicker depletion of storage क्योंकि ड्रेनेज की डेंसिटी ज़्यादा है, ड्रेनेज इस केस में ड्रेनेज जो है वो ज़्यादा है, सो इसलिए डिप्लीशन इसमें स्टोरेज का डिप्लीशन ज़्यादा रेट से होगा। वहीं लोअर drainage density के केस में रन ऑफ धीमे होगा क्योंकि रन ऑफ को निकालने के लिए रास्ते कम है। Means in this case there will be slow run off removal, जिसकी वजह से रन ऑफ ज़्यादा टाइम में आउटलेट तक पहुंचेगा और पीक फ्लो बहुत टाइम के बाद मिलेगा। Means peak flow will occur after long time और इस केस में पीक फ्लो कम मिलेगा क्योंकि drainage density कम है, सो सरफेस पे लॉसेस ज़्यादा होंगे और रन ऑफ भी स्लो रेट से आउटलेट तक पहुंच रहा है। जब बारिश बंद हो जाएगी तो वाटर जो स्ट्रीम्स और सरफेस पे स्टोर है वो भी इस केस में धीमे-धीमे बाहर निकलेंगे।
ग्राफ देखते हैं। हाई drainage density के केस में रन ऑफ रेट ज़्यादा है, सो राइजिंग लिम्ब तेज़ी से इंक्रीज होगा और पीक फ्लो जल्दी और ज़्यादा ऑकर होगा और फॉलिंग लिम्ब इस केस में रैपिडली नीचे आएगा। वहीं लो drainage density के केस में रन ऑफ रेट स्लो है, सो राइजिंग लिम्ब धीरे धीरे इंक्रीज होगा और पीक फ्लो लेट और कम मिलेगा और इस केस में फॉलिंग फॉलिंग लिम्ब इस केस में स्लोली नीचे आएगा। Means in case of high drainage density we will get, get high peak and narrow base, and in case of low drainage density we will get low peak with broad base. Second physiography factor है infiltration characteristic, जिसमें पहला है लैंड यूज और cover. Land cover means उस लैंड पे वेजिटेशन कितना है, कम है, ज़्यादा है या बिल्कुल नहीं है। दो सिमिलर कैचमेंट्स हैं, एक में वेजिटेशन डेंसिटी मीन्स पेड़ पौधे ज़्यादा हैं और एक में कम या ना के बराबर हैं। तो हाई हाई वेजिटेशन के केस में infiltration ज़्यादा होगा क्योंकि पेड़ पौधे फ्लो को रोकेंगे आउटलेट तक पहुंचने में, रन ऑफ को इंटरसेप्ट करेंगे और जितने स्लो रेट से फ्लो होगा रेन वाटर को infiltration होने का उतना ही टाइम मिल जाएगा, जिस वजह से infiltration ज़्यादा होगा और सॉइल की स्टोरेज कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। Means high vegetation density will result in high infiltration and high storage capacity of soil. Vegetation overland flow को प्रिवेंट करेगा, फ्लो होने से रोकने की कोशिश करेगा। Means vegetation will provide more resistance to overland flow, जिससे सरफेस फ्लो का duration ज़्यादा हो जाएगा और इसलिए पीक फ्लो लॉन्ग टाइम के बाद मिलेगा और पीक फ्लो कम भी हो जाएगा क्योंकि रन ऑफ स्ट्रीम्स में जल्दी नहीं पहुंच पाएगा और infiltration लॉस का टाइम भी बढ़ जाएगा। इससे आउटलेट पे डिस्चार्ज कम होगा। Means in case of high vegetation peak flow will be reduced. वहीं जहां वेजिटेशन कम है या ना के बराबर है वहां infiltration और सॉइल की स्टोरेज कैपेसिटी कम होगी, जो ओवरलैंड फ्लो को होने से कम रोकेगी। Means in low vegetation density catchment infiltration and storage capacity of soil will be low and it will provide less or no resistance to overland flow. और पीक फ्लो इस केस में जल्दी मिलेगा और ज़्यादा मिलेगा क्योंकि रन ऑफ स्ट्रीम्स में जल्दी पहुंचेगा और आउटलेट पे रन ऑफ का डिस्चार्ज ज़्यादा होगा क्योंकि infiltration लॉसेस कम हो जाएंगे इस केस में और रन ऑफ भी जल्दी आउटलेट तक पहुंचेगा तो रन ऑफ का वॉल्यूम भी ज़्यादा होगा। So in this case peak flow will be less और will not be affected. Graph compare करें तो हाई वेजिटेशन के केस में राइजिंग लिम्ब स्लोली इंक्रीज होगा क्योंकि रन ऑफ जल्दी स्ट्रीम्स में नहीं पहुंच रहा ओवरलैंड फ्लो से और पीक भी कम और लेट मिलेगा और इस केस में सरफेस फ्लो का duration ज़्यादा है इसलिए सर hydrograph का बेस भी ब्रॉड होगा। लो वेजिटेशन के केस में रन ऑफ स्ट्रीम्स में सरफेस से जल्दी पहुंच जाएगा, सो राइजिंग लिम्ब जल्दी बढ़ेगा और पीक फ्लो जल्दी और ज़्यादा होगा क्योंकि ज़्यादा वाटर infiltration में लॉस नहीं होगा और इस केस में hydrograph का बेस नैरो होगा क्योंकि सरफेस फ्लो का duration ज़्यादा है।
नेक्स्ट Infiltration characteristic है सॉइल टाइप। सॉइल्स जिसमें स्मॉल पोर्स होंगे जैसे कि क्ले, उनमें Infiltration कैपेसिटी कम होगी और उन सॉइल्स में जिसमें पोर्स लार्ज होंगे उनमें Infiltration कैपेसिटी ज़्यादा होगी और Infiltration ऑफ कैपेसिटी अगर ज़्यादा होगी तो वाटर का लॉस ज़्यादा होगा और पीक डिस्चार्ज लेट और कम होगा। नेक्स्ट है सरफेस डिप्रेशंस। जहाँ ज़्यादा सरफेस डिप्रेशंस होंगे जैसे कि लेक्स, पॉन्ड, स्वैम्स एटसेट्रा, वहाँ ज़्यादा वाटर स्टोर और इन्फिल्ट्रेट होगा और वाटर जो कि रन ऑफ होता लॉस हो जाएगा, जिसकी वजह से पीक फ्लो कम हो जाएगा और सरफेस रन ऑफ ज़्यादा टाइम के लिए होगा बट स्लो रेट से, और पीक फ्लो भी इस केस में हमें लेट मिलेगा। Means in case of more surface depressions more water will be stored and infiltrate and hydrograph peak will be low, and in this case surface flow duration will be more and peak flow will be delayed. वहीं जिस कैचमेंट में लेस सरफेस डिप्रेशंस होंगे वहाँ कम पानी इकट्ठा और इन्फिल्ट्रेट होगा और इस केस में hydrograph का पीक हाई होगा और सरफेस फ्लो का duration कम होगा, मतलब रन ऑफ डिफरेंट एरिया से आउटलेट तक जल्दी पहुँच जाएगा, जिसकी वजह से पीक फ्लो जल्दी मिल जाएगा। So in case of low surface depressions less water will be stored and less water will infiltrate and peak of hydrograph in this case will be high and will occur quickly because of low duration of surface runoff.
Channel के रफनेस का hydrograph पे क्या इफेक्ट होगा देखते हैं। जब चैनल रफ होगा तो रन ऑफ की वेलोसिटी कम होगी चैनल में, जिसकी वजह से रन ऑफ को आउटलेट तक पहुँचने में ज़्यादा टाइम लगेगा और रन ऑफ का रेट भी स्लो होगा। सो इस केस में हमें स्मॉल पीक मिलेगा और लेट पीक मिलेगा। वहीं स्मॉल स्मूथ चैनल के केस में वेलोसिटी, रन ऑफ की वेलोसिटी ज़्यादा होगी, हाई होगी, जिस वजह से रन ऑफ जल्दी आउटलेट तक पहुंचेगा और रन ऑफ का रेट ज़्यादा होगा। सो इस केस में हमें लार्ज पीक मिलेगा और ज़्यादा टाइम के बाद मिलेगा। तो ये डिफरेंट फैक्टर्स थे जो hydrograph के शेप को अफेक्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें।